भारत बनाम लेस्टरशायर के बीच खेले जा रहे अभ्यास मुकाबले के पहले दिन भारतीय टीम लड़खड़ाती हुई नजर आई, जहां पहले दिन भारतीय टीम ने 8 विकेट गंवाकर 246 रन बनाए। आपको बता दें कि इस मुकाबले में भारतीय दिग्गज रोहित शर्मा, विराट कोहली जैसे बल्लेबाज भी रन बनाने में असफल रहे। भारतीय टीम इस मुकाबले के पहले दिन पहले दो सत्र में संघर्ष करती नजर आई, लेकिन अंतिम सत्र में विकेटकीपर बल्लेबाज srikar bharat ने भारतीय टीम को संभालते हुए सम्मानजनक स्कोर तक पहुंचाया। आपको बता दें कि srikar bharat इस वक्त बल्लेबाजी कर रहे हैं और उन्होंने पहला दिन 70 रनों पर समाप्त किया। आपको बता दें srikar bharat ने भारतीय टेलेंडरों के साथ मिलकर टीम को 246 रनों तक पहुंचाया। एक वक्त पर जब Team India 150 से भी कम के स्कोर पर अपनी 7 विकेट गंवा चुकी थी, उसके बाद srikar bharat ने संभलकर बल्लेबाजी की और अपनी पारी के बल पर टीम को 246 तक पहुंचाया। srikar bharat की पारी की बात करें तो उन्होंने 111 गेंदों का सामना करते हुए 70 रनों की लाजवाब पारी खेली है। इस दौरान srikar bharat ने 8 चौके और 1 छक्का लगाया है। आपको बता दें कि srikar bharat 7वें नंबर पर बल्लेबाजी करने उतरे, जहां उन्होंने पूर्व भारतीय कप्तान विराट कोहली के साथ मिलकर छठे विकेट के लिए 57 रनों का योगदान दिया। इसके बाद विराट कोहली 33 रनों पर ही अपना विकेट गंवा बैठे। उसके बाद srikar bharat ने 8वें विकेट के लिए उमेश यादव के साथ मिलकर 66 रनों का योगदान दिया। srikar bharat जब तक इस पारी में भारतीय टीम के लिए बल्लेबाजी करते रहेंगे, भारत की उम्मीद बड़े स्कोर की बरकरार रहेगी। ये मुकाबला srikar bharat के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था और बल्लेबाज ने इस मौके का अच्छा फ़ायदा उठाया है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वनइंडिया के साथ।